आप सभी का स्वावत है आज हम पढ़ रहे हैं संख्याओ पर आधारिक प्रशन ये आरे सग्रवाल की बुक से चेप्टर 7 एक नया चेप्टर है तो संख्याओ पर आधारिक प्रशन बहुत सारे एक्जाम्स में आते हैं चेप्टर इसी टोपिक साते हैं तो इसको शुरू कर देते हैं आज से ठीक है तो ये पार्ट वन रहेगा आरे सग्रवाल का एक्सरसाइज एका एक्सरसाइज बी भी करेंगे हम लेकिन वो बाद में पहले एक्सरसाइज ए पूरी तरह से ख़तम कर लें ठीक है किसी संख्या का 2 बटे 5 का 3 बटे 7 यदि 198 है तो संख्या है बताईए देखो किसी संख्या का तो मान लो कोई संख्या कितनी है एक्स अगर एक्स का का मतलब होता है गुणा ठीक है एक्स का 2 बटे 5 का फिर सगुणा 3 बटे 7 बराबर कितना है 198 है ठीक है तो संख्या बताइए मतलब X बताइए तो बस solve कर लो इसको 3 दूना कितना होता है 6 6 से divide करो इसको 6-8 रा 6-8 वो 5 से तो होता है 35 तो X बराबर वो 33 है कुना 7,5,35 उधर चला गया तो multiply कर लेना आपको 11 से पच्चपना जाएगा इन दोनों का multiply ठीक है question number second देखते हैं एक संख्या उस संख्या का 3 बटे 5 देखो एक संख्या तथा उस संख्या का 3 बटे 5 दोनों का अंतर 50 है देखो एक संख्या और उसी संख्या का 3 बटे 5 का मतलब गो ना 3 बटे 5 इनका जो अंतर है 50 है तो सनक्रा बताना है तो यह x है माइनस यह है 3x बते में 5 तो इसके बते में कुछ नहीं है तो 1 मान लिया मैंने ठीक है तो क्रोस – देखो नीचे LC मành लेना नीचे मल्टिप्लाइ कर तो 5 एकम 5 और इसका मल्टिप्लाइो है 5 एकम 5x माइनस 3X वन जा 3X तो 3X एकम 3X बराबर कितना आया 50 तो 5X में से गया 3X तो बचा 2X 2X बटे 5 बराबर 50 ठीक है तो 2 से कटेगा यह 25 बार तो X बराबर यह आएगा 25 और यह गुना में 5 तो 25 बचे 125 होता है ठीक है मैं आपको डिटेल में समझा रहा हूं बच्चा देख रहा है यार कितना वीक बच्चा देख रहा है ठीक है तो मैं वीक बच्चे को टार्गेट करके पढ़ाऊंगा सारे कोस्चेंज ठीक है ताकि बैसिक से वो समझे इन कोस्चेंज को जल्दी से जल्दी करना भी सिखे है इनको ठीके, आप option से भी कर सकते हैं इसको कि एक संख्या 125 और इसका 3 बटे 5 तो 3 बटे 5 निकालते आप तो हाला कि ये time बहुत ज़्यादा ले लेता तो आप जल्दी से करें इसी तरीके से और fastly थोड़ा सा, ठीके एक संख्या का 4 बटे 5 देखो, एक संख्या मानलो एक, एक का 4 बटे 5 तो 4 बटे 5, 4 बटे 5 उसी संख्या के, मतलब एक से 2 तीहाई से 10 ज़्यादा है 10 ज़्यादा है, इसका मतलब यह है कि ये बड़ा नंबर है कि ये बड़ा नंबर है डिपेंड करता है ठीके तो 4 बटे 5 80% होता है और 2 बटा 3 कितना होता है 6-7% मतलब बड़ा ये होता है तो को ये fraction values मैंने calculate करके निकाला है ठीके आप एक काम कर सकते हैं multiply कर लिए 4 तीया 12 5 दूना 10 12 बड़ा होता है न तो ये number बड़ा होगा ठीके cross multiply 4 तीया 12 5 दूना 10 तो 12 बड़ा है इसलिए ये numbers बड़ा है तो बड़े में से छोटा बटाना है इनका जो अंतर है वो कितने का है 10 का अंतर है ये बोलना ये चाहरा है कि एक संख्या का जो 4 बटे 5 है वो इस संख्या से 10 ज़्यादा है तो अगर मैं इधर लिख दू ये 2X बटा 3 और उससे 10 ज़्यादा है ये समझना ये वाली step भी नहीं है तो ये 2X बटे 5 जो है इसको उठा करके मैं इधर लओंगा तो ये minus का 2X बटे 5 बनेगा बिल्कुल ये ही तो बताया है इसमें कि इन दोनों का जो अंतर है वो 10 है ठीक है तो बस सिंपल सा कैल्कुलेशन है नीचे LCM लेलो 5 तिया 15 मतलब गोना कर लो एक दूसरे का 5 तिया 15 ठीक है multiply करना है 4 तिया 12 माइनस 5 दूना 10 12X माइनस 10X कितना बचा 2X ठीक है बराबर 10 तो 2 से कटेक है ये 5 बार तो 15 पंजे हो जाएगा पिछता तो X की वेल्यू कितनी आएगी संख्या कितनी आगई हमारी 75 ठीक है तो ये हो गया आपका एंसर एक संख्या के चोथे तथा पांचरे भाग का योग उसके टीसरे भाग से 28 बढ़ा है देखो एक काम ही यहाँ पे क्या है कि मानले एक संख्या है कि X है तो उसके चोथे भाग चोथे भाग मतलब 4 से डिवल्ट कर दो उसके चोथा हिस्सा निकलाएगा तो एक संख्या का चोथा भाग और उसका पांचवा भाग, पांच से भाग करोगे, तो पांचवा भाग आए, तो इनका योग, तीसरे भाग से, उसके तीसरे भाग से, मतलब संक्या का तीसरे भाग से, 28 बड़ा है, समझ में आना है, तो बस कुछ नहीं करना है, एकस बटा चार, प्लस एकस बटा पांच, वो प्लस क X बटा 3 हिज़र आगा तो माइनस का X बटा 3 बराबर कितना है? 28 है ठीक है? तो बस calculate कर लेना है 5, 3, 12 सोरी 5, 4, 5 और 3 इनका आपको क्या लेना है? LCM ले लेना है सहाट, ठीक है? तो सहाट LCM आ गया है यहाँ पर तो सहाट LCM आ गया है 4 से सहाट को डिवाइड करो कितना बचा? 15, 15, 16 होता है ना? 15, 15 का multiply करो इस X में तो 15X प्लस, इस 5 से divide करो इस सहाट को, तो 5 से जब भाग करोगे सहाट को तो 12 बचेगा, 12 का multiply करो X में, तो 12X ठीक है? माइनस तेखो 3 से divide करो सहाट को, कितना है? 20 20 का multiply कर दो X में, तो 20X बराबर कितना है? 28 तो इस सहाट का cross multiply कर दोगे तो सहाट कहां जाएगा? यहाँ पे, ठीक है? तो 15 और 12 कितना हो गया ये? 27 और 27 में से गया 20X तो बचा 7X 7X बराबर 28 गुना सहाट, ठीक है? तो 7 चोक 28 तो सहाट चोक कितना होता है? 240 तो यह संख्या आ गई हमारी 240 इसका answer हो गया है, ठीक है? किसी संख्या के साथ परसेंट का 3 बटे 5 ये 6 हो, तो वह संख्या बताओ तो को एक संख्या X उसका 60 परसेंट होता है, साथ बटा सो उसका 3 बटे 5 होता है, 36 ये 37 दिया है, ठीक है तो 20 तिया 60, 20 बटे 5 होता है, ठीक है 3 तिया 9 तो 9 चोक चोक होता है, ठीक है तो 5, 5, 25 और 25 चोक होता है, 100 मतलब X की वेली कितना आ गई? 100, यह आगया आपका answer ठीक है? 740 का 35 परसेंट एक संख्या से 34 जएदा है तो 740 का 35 परसेंट ठीक हो, हाला कि मैं डायक्ट निकाल सकता था लेकिन सबको समझ में आना चाहिए 740 का 35 परसेंट एक संख्या, मतलब X से 34 बड़ा है 34 जएदा है, तो X प्लस 34 ठीक है? तो 740 का 35 परसेंट देखो 5 से 35, 5 तूना 10 ठीक है? यह 0 से 0 कट गया, 2 सकाड़ गया इसको 2 ती अच्छे, 2 सती 14 37 सती कितना होता है? 269 ठीक है? तो 259 होता है और इदारे X प्लस 34 तो 34 गया इसमें से तो 259 माइनस 34 इक्वल्स तो X तो 9 माइनस 4, 35 5 माइनस 3, 2, 2, 5 X की वेल्यू कितनी आ गई? 2, 125 और इस संख्या का 2 बटे 5 निकालना है तो 2,25 का 2 बटे 5 निकाल लो तो 5,20 2 बचा 5,25 45 दूना कितना होता है? 90 तो 90 होगिया इस प्रस्षन का उत्तर आपका ठीक है? किसी संख्या के 25 परतिशट तथा उसी संख्या के 25 परतिशट का अंतर 11.10 है तो उस संख्या का 75% कितना होगा किसी संख्या का 55% किसी संख्या का 55% और उसी संख्या का 25% ठीके इनका जो अंतर है वो कितने का है 11.10 का है ठीके तो उस संख्या का 75% कितना होगा तो देखो यार यह तो नंबर यह संख्या में कितने कांतर है 11.10 का और हम जानते हैं कि प्रतीशत्ता में कितने कांतर है यहां percentage में 30 कांतर देखो 30% कांतर हैं यह बोल रहा है 11.10 कांतर है मतलब 11.10 का मान हो गया 30% ठीक है 30% की वेलिय होगी 11.10 तो हमें चाहिए उस संख्या का 75% तो 75% निकालना है हमें ठीक है तो 5 से कर दो 5 से 15 बार जाएगा 5 चंग 30 ठीक है अब देखो यहां पर अब क्या हो सकता इसमें दसंदो देखो यह दसंदो हटेगा तो 2 0 लगेंगे यहां पर एक 2 ठीक है यह 0 से यह 0 कट गए 10 11 2 बचा 4 25 20 है ना 4 2 8 9 10 11 3 बचा सुरी 428 428 425 27 दसंदो पिछोत्तर तो यह होगा आपका अंसर इसका ठीक है यह एक भिन्न के अंच में 150 प्रतिशत वरद्धी कर दे हैं तता हर में 350 प्रतिशत वरद्धी कर दे तो भिन्न 25 बटा 51 हो जाता है तो मूल भिन्न क्या है तो को सबसे पहले आपको भिन्न पता होना चाहिए कि भिन्न बराबर मतलब fraction बराबर क्या होता है fraction कोई ऐसा होता है बिल्कुल जोसे 2 बटा 5, 3 बटे 5, 1 बटा 8 यह जो बटे में numbers होती है वो भिन्न कहलाता है उपर वाला number अंश कहलाता है नीचे वाला number हर कहलाता है ठीके तो अंश और हर में तो उपर है अंश तो अंश में 150% की व्रद्धी कर दी और हर में Y मतलब हर Y में 350% अगर मैं मान लूँ अंश यह 100% है X का 100% अंश है और हर भी कितना है 100% है ठीके 100% अंश मान लिया 100% हर मान लिया और अंश और हर 100% मान लिया यह बोट रहा है अंश में 100% की व्रद्धी कर दी तो अंश में 150% की व्रद्धी कर दी और हर में कितने की व्रद्धी कर दी 350% की तो भिन्द कितना हो गया 25 बटा 51 समझने आ रहा है नहीं तो ये कितना हुआ 150 और 100 250 तो X गुना 250 बटे Y गुना 450 350 और 100 बराबर कितना है 25 बटा 51 ठीके तो देखो 25 से ये कटेगा 10 बार और 0 से ये 0 कट गया मतलब X upon Y एक वस्टू कितना बचाए ये 45 ऊपर चला गया 45 upon 51 तो 45 upon 51 तो आप इसको 3 से सुल्व कर लो देखो 3 दूना 6 रुको 3 एकम 3 दो गचा 3 और सक तो 21 और 3 एकम 3 तीन पंज़ पंदरा पंदरा बटे सत्रा तो 15 बटे सत्रा हो जाएगा ये नया भिनना आपका ठीके तो मूल भिनना मतलब तो ये होगा आपका अंचरिस का एक संख्या की एक तिहाई देखो एक संख्या एक से उसका एक तिहाई का 3 चोथाई बराबर 30 है तो संख्या बताओ का एक चोथाई का दो तीहाई बराबर छे है तो संक्या बताओ तो इजी है बस देखो दो तीहाँ छे है तो numbers का multiply कर लो 4 तीह 12 12 तीह 36 36 का multiply कर लो 3 में cross multiply हो गो ना इसके बटे में कुछ नहीं है था तो 36 गुना 3 तो 6 तीहाँ 18 के 8 एक बचा 3 तीह 9 और एक 10 XR तो X की value कितनी आ गई 108 एक संक्या के 2 तीहाई का 3 बटे 5 देखो एक संक्या मानलो X X का 2 तीहाई का 3 बटे 5 और उसी संक्या मतलब X के 1 चोथाई का 2 बटे 5 इन दोनों का अंतर कितना है 288 है 288 है ठीक है तो वह संक्या बताओ तो संक्या बता लो देखो यह 3 से 3 कट गया 2 दुना 4 2 कट गया मतलब यह कितना बचा 2 X बटा 5 माइनस X बटा 5 दुना 10 बराबर कितना है 2 डबल 8 ठीक है यहाँ पे बटे में 10 है और यहाँ पे 5 है तो 10 करने के लिए 2 का मल्टिप्ला यहाँ बेकर दूँ आ 2 का मल्टिप्ला यहाँ बी तो 2 दुना कितना देखो यहाँ पे देखो एक स्टेप बढ़ा दू 4 X बटा 10 माइनस X बटा 10 बराबर 288 तो जब आधार सेम हो तो उपर वाला नंबर अगर घट रहा हो तो घटा दो जोड रहा है तो जोड दो तो 4 X माइनस X मतलब 4 X में से गया 1 X तो बचा कितना 3 X बटा 10 बराबर है 288 तो बस स्वल्व कर लो 3 से 3 321, 321, 321, 321 321, 321, 327 327, 1 बचा 3,18 तो 10 का मल्टिप्लाइ करोगे चन्नू में तो X बराबर 907 होगा आपका अंसर इसका ठीक है एक संख्या का 4 बटे 5 X कोई संख्या मान ली उसका 4 बटे 5 और उसी संख्या मतलब X का 2 बटा 3 से 10 ज्यादा है मतलब इनका अंतर जो है वो 10 का है तो 10 ज्यादा है 10 का में कुछ भी आता है ना इसा मतलब इनका अंतर होता है वो ठीक है तो यह हो गया 4 X बटा 5 और यह हो गया 2 X बटा 5 ठीक है तो क्रोस मल्टिप्लाइ कर लो या LCM ले लो देखो 5 तिया 15 नीचे मल्टिप्लाइ कर लो हमेशा तीन का मल्टिप्लाइ या 5 का मल्टिप्लाइ तीन चोक 12 X तो यह हो गया 12 X और 5 दुना 10 X तो 12 X में से गया 10 X बचा कितना 2 X बराबर कितना है 10 तो 2 से कड़ जाएगा 10 पांच बार 15 पंजे आ गया 75 तो X की वेल्यू कितनी आ गई 75 शायद इसके जिसाम कर चुके है रिपिट हुआ है शायद यह यह ज़िए यह ज़िए यह ज़िए आप चेक कर लेना एक बार ठीक है कोश्च नमबर 13 देखते है एक संख्या में 19 का स्क्वर जोड़ने पर 23 का स्क्वर प्राप्त होता है तो कितना बचेगा 168 तो एक्स की वेल्यू कितनी आ गई 168 ठीक है वह कौन सी संख्या है जिसे 13 से गुना करने पर उसमें 180 की व्रद्धी हो जाती है तो मान लो कोई संख्या एक्स थी इसमें मैंने क्या किया 13 से गुना कर गया तो कितनी हो गई यह 13 एक्स मतलब कोई संख्या एक्स से 13 एक्स हो गई तो व्रद्धी होई है न सीधी सी बात है 12 एक्स की एक्स में जोड़ दिया 12 एक्स तभी तो 13 एक्स होगा मतलब 12 एक्स की व्रद्धी होई लेकिन वो बोल रहा है कि 180 की व्रद्धी होई पर हमें जानने की जर्वत भी नहीं है क्योंकि बड़ी चीज हम क्या करेंगे सीख के हम अभी समझ में आ जाएगा ठीक है क्या करना है कि किसी संख्या को अगर 206 से भाग देंगे तो 75 सेज बचते हैं 206 से किसी संख्या को भाग देंगे तो क्या सेज बचेगा ठीक है, समझ में आया एक कोश्चन कि किसी संक्या को 200 चन्यों से भाग देंगे तो ये सेज बचता है, अगर उसी संक्या को 37 से भाग देंगे तो क्या सेज बचेगा अगला कोश्चन से है कि किसी संक्या को 14 से भाग देंगे तो 21 सेज़ बचेगा अगर उसी संक्या को गुनिश से भाग देंगे तो क्या सेज़ बचेगा जब भी ऐसा questions आए तो मुश्किल से आपको एक या दो सेकेंड लगेगा इनको solve करने में देखो कैसे करते हैं किसी संक्या को 200 चन्यों से भाग दिया हैं 37 से तो 37 से उस संक्या में भाग देने की बजाए 37 से इस सेज़ फल में भाग दे दो shortcut है ये 37 दोना होता है 74 और ये कितना है 75 कितना सेज़ बच गया एक ये हो गया आपका answer इसका ठीक है अगला सवाल किसी संक्या को 114 से भाग देने पर 21 सेज़ बचता है तो अगर उसे 19 से भाग देंगे तो क्या सेज़ बचेगा तो 19 से उस संक्या को भाग देने की बजाए 19 से पहली बार जो बचा सेज़ फल उसको भाग दे दो तो 19 से कम 19 ये कितना है 21 तो 19 से कम 19 तो 20 21 कि दो से स्पल बज़ गया ना, ये दो answer, ठीक है?